Hello everyone, I am Soumya Pandey, ITO BAS 2021, और आज हम डिसकस करने जा रहे हैं, Economic and Social Development means आर्थिक और सामाजिक विकास की जो घटना चक्र है, इस घटना चक्र के किन-किन chapters को हमें पढ़ना है, और जिन-जिन chapters को पढ़ना है, उसमें कितना-कितना पढ़ना है, और क्या कोई chapters भी करना है, क्योंकि बा पढ़ें या ना पढ़ें? देखें, इसका आज़ए हैं कि इस घटना चक्र को आपको पढ़ना बेहत जरूरी है, न कि Skip करना तो दूर की बात है, ऐसा भी नहीं एक आप इसको ढ़ीले मिलें. पढ़ना तो इसको जरूरी है, लेकिन कैसे पढ़ना है, और कितना पढ़ना ह किन-किन chapters को कम ध्यान देना है ये मैं आपको बताती हूँ लेकिन उससे पहले मैं आपको बताते हूँ कि इसको पढ़ना जरूरी क्यों है इसको पढ़ना इसलिए जरूरी है कि जब आप इसके questions को पढ़ते हैं तो आपको ये पता चल जाता है कि current के किन questions को हमें पढ़ना है जो कि exam में आ सकते क्योंकि जैसे जैसे पुराने questions आए हुए है सेम उसी pattern पे new questions आते हैं बस data बदल जाता है year बदल जाता है तो जब आप खुद इस book को पढ़ेंगे खुद analyze करेंगे तब ही आप जान पाएंगे कि कौन सब question है जो आगे आ सकता है 2017 में 18 में 19 में जिस तरह का question पूछा है 2023 में भी उस तरह कही questions उसी तरह कही questions पूछे जाएंगे तो सबसे पहले तो इस book का new version आप लीजेगा इसलिए क्योंकि ये data based book है और इसमें जो government की नई schemes होती है जो घटना चक्र नई वाली होती है वो आ जाता है तो इससे आपको ज़ादा आसान रहता है ये analyze करना कि previous year में ये question आये था तो अगले साल कौन सा question आएगा data जो होता है वो लगबग आसपासी रहता है तो आप आर्थिकी से जब उसको add करके पढ़ेंगे तो काफी आसान हो जाता है दूसरा यही है कि आपको इस book के साथ आर्थिकी को भी पढ़ना है एक बार इस book को पढ़ लीजिए अभी नई वाली आर्थिकी आई नहीं है नई वाली आर्थिकी 2023-2024 वाली अभी शायद आई नहीं है कुछ दिनों में बोल रहते आ जाएगी या आ गई होगी एक दो दिन पहले तो आप तोड़ा उसको देख लीजेगा अगर वो आ गई होगी तो उसके साथ इसको पढ़ना है क्योंकि उसमें डेटाज current के डेटाज रहेंगे UP level के भी और national level के भी प्लस इसमें static portion और डेटा portion दोनों रहेगा तो इस तरीके से जब आप दोनों साथ में लेके पढ़ेंगे तो आपका काम बहुत आसानी से और अच्छे से हो जाएगा तीसरी चीज है कि इस book को पढ़ने के लिए सबसे ज़री है कि वो questions जो डेटा पेज नहीं है static portion है वो उस पे आपको बहुत ज़ादा ध्यान देना है क्योंकि वहाँ से questions आते है और इससे सबसे बड़ी बात ये पता चलती है कि current में हमें क्या पढ़ना है जैसे मैं अभी आगे बताऊंगे आपको कि कई सारे questions जो हम लोग previous year में पढ़े रहते हैं लेकिन जब पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि यार ये वाला question 2017-18 में आया था तो 23-24 में भी ये वाला आ सकता है बस data जैसे indexes होते हैं कोई data होता है कोई scheme है कोई policy है इस तरीके से चीजी तो ये सब समझने के लिए properly इस book को पढ़ना analyze करना जरूरी है अब जो 2023 में exam दे रहे हैं वो इस book को कैसे पढ़ेंगे ये मैं आगे बताती हूँ तो देखे इस book को A, B, C, D, E 5 parts में divide किया गया है पार्ट A है economic development, आर्थिक विकास, पार्ट B है सामाजिक विकास, पार्ट C है external sector, पार्ट D है miscellaneous जिसमें बहुत सारी vivid चीज़े रहेंगी और E है demography, demography में जन संख्या की बारे में आपका रहेगा तो सब से पहले हम बात करते हैं पार्ट A की पार्ट A में chapter 1, 2, 3 nature of Indian economy, national income and gross domestic product और sustainable economic development ये तीन chapters जो हैं आपके इन तीन chapters को आपको सिर्फ static portion पढ़ लीजे बहुत ज़्यादा detail में नहीं पढ़ना क्योंकि यहां से सिर्फ database questions आते हैं और कुछ static questions वो आपको पढ़ने हैं जो UP में आए हुए आपको मैं फिर बता रही हूँ वो questions जो UP में आए हुए है तो मेरे हिसाब से अगर आपने previous year question paper solve की होंगे तो वो question तो वही cover हो जाएंगे आपको लेकिन फिर भी एक बार यहां पढ़ लेंगे तो अच्छा होगा तो ये तीन chapter पहला, दूसरा, तीसरा ये तीन chapter आपको बस static portion पढ़ लेना है sustainable development, sustainable economic development में आपके SDG goals जो है SDG goals जो 17 goals हैं वो आपको जरूर पढ़ना है क्योंकि आप 2019 में goal 6 के बारे में पूछा था 21 में भी किसी एक goal के बारे में पूछा था इस तरीके से पूछता रहता है तो आपको goals का यादोना चाहिए जो चीज ज़ादा news में रहती हो वहां से पूछ लेता है agriculture and allied sector, industrial sector and tertiary sector ये तीन sectors जो ऐसे हैं जिनको आप static portion यहां से देख लीजेगा इन से related कोई government की scheme या program आई होगी तो वो आपके current affairs की notes में मिल जाएगी उस पे ज़ादा दिक्ता तो नहीं है इन तीनो chapters में एक चीज जो घटना चकर में रहती है वो ये रहती है इन तीनो chapters के कुछ committees हैं जिसे आप भी दुसेन committee, रेखा committee, चलहिया committee इन तीनो chapters की जो schemes है ना वो schemes 15-20 committees बनाई गई थी जो अलग अलग चीजों पर अपने सुझाओ देती हैं उन committees को जरूर पढ़ लीजीगा committees से questions आ जाते हैं बाग की जो data है वो आपका आर्थिकी में proper इन तीनो chapters के जो data है वो आर्थिकी में मिल जाएंगे और जो static portion है वो भी लगबग आर्थिकी cover कर देता है तो ज़ादा दिक्कत नहीं है fiscal policy and revenue ये तो budget आता ही है बजट आर्थिकी में देता है यूपी का भी budget देता है और national budget भी देता है economic survey भी देता है तो वो भी आपका पूरा का पूरा cover हो जाएगा आर्थिकी से लेकिन आप यहाँ पे static questions जरूर एक बार देख लेजेगा भले ही आप data best questions ना देखें लेकिन static questions जरूर देखेंगे क्योंकि वो आपको फाइदा करेगा एकात questions ऐसे होंगे जो आपके आर्थिकी में नहीं होंगे जो इसमें होंगे इसके बाद आता planning वाला chapter planning वाले chapter में आप planning को objective किया था और 12 plans government के दोरा बनाए गए थे तो उन 12 plans के एक-एक line के कुछ-कुछ objectives है 12 plans के objectives जरूर आप याद रखिएगा और खास करके 11th और 12th plans के जो objectives थे उनको जरूर याद रख लिजेगा कौन से plan पेल हुए, कौन से पेल नहीं हुए उस पे आपको focus करना है उसके बाद नीतियायोग, it's working इतना इस chapter में planning में आपको इसमें तो बहुत ज़्यादा detail में दिया हुए लेकिन आपको ऐसे ही बस सबके के-क-एक line के objectives सारे किस module पे बने थे 11th, 12th को आपको ज़्यादा focus करना है उसके बाद नीतियायोग, बस इतना आपको इस chapter में पढ़ना है और जो 9th chapter में money and banking इसमें भी, जो 10 बार आप banks है NBFC हैं, उनकी स्थापना कभ हुई किसकी पहले हुई, किसकी बाद में हुई इस पे एक question कभी-कभी पूस देता है तो आप money and banking किवाले chapter में establishment और कुछ committees खास करके जो static portion है, वो भी यहां से आप पढ़ लिजेगा मैं यह मान के चल रही हूँ कि previous year question papers से आपका सब covered होगा, लेकिन यहां से आप एक बार पढ़ लेंगे, तो आपका revision भी हो जाएगा, और आप जादे अच्छे से समझ पाएंगे, लेकिन आप यहां पे वो ही question पढ़िएगा, जो UP pieces में specially आए हो, UPSC में नहीं, RAS में नहीं, other states में other states का अगर आप consider करने तो सिर्फ बिहार का कर लें, बस, और किसी का करने के जरूद नहीं है, जिनके पास time जादा है, वो तो पढ़ सकते हैं, बहुत आराम से, लेकिन जिनको 2023 का देना और जल्दी-जल्दी खतम करना, वो इस तरीके से पढ़ाई करना, तो यह हो गया आपका part A, अब आते हैं हम part B पे, social development part B का जो social development वाला part है न, यह जादा important है, तीनों ही chapters में बहुत जाधा important है इसमें भी बहुत अच्छे-ची schemes है इसमें भी अच्छे-ची schemes है, और इसमें भी तीनों में government की जो नए schemes इन तीनों पे आई है, जो indexes है, जो detas है जो trend है, जो चलता आया है, वो सब इसमें रहता है तो आपको एक बार इन तीनों को पढ़ लेने की ज़रूरत है प्लस क्योंकि ये वाला जो होता है वो ज़्यादा तक आर्तिकी में भी covered नहीं होता है तो आपको इन तीनों chapters को यहां से पढ़ना ज़रूरी है और बात की चीज़ें आपके current affair की magazine से cover हो जाएंगी तो ये काम खतम हो जाएगा जो part C है external sector external sector में international trade, foreign exchange, FDI, international debt ये दोनों जो हैं ये आपके आर्तिकी से cover हो जाते हैं international trade मतला हमारा किस देश से trade ज़ादा हो रहा है किस से कम हो रहा है, किसको हम ज़्यादा export कर रहे है कौन सी वस्तों ज़्यादा export कर रहे है कौन सी वस्तों इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे है ज़्यादा तर इसमें यह जाता है international trade कितना हमारा trade में भागिदारी है और कितना हमारी हम कितना करना चाहते हैं ये सब और इसी तरह foreign exchange, FDI और external debt, ये दोनों जादा तरह आपका आर्थिकी में cover हो जाता है, third point जो international organizations, इसमें 10 बारे international organizations होती हैं, UN, UN की जो agencies हैं और कुछ इदर उदर की, वो बहुत important है, कभी-कभी उनकी थापना year ये इस्थापना दिवस पूछ लेता है, तो आप international organization यहां से, खटना चकर से, जरूर पढ़ लीजीएगा, miscellaneous में, जिनके पास time में देखिए, मैं फिर कहते हूं, जिनके पास time में वो पूरा अच्छे से पढ़ लेंगे, जिनके पास time में और important चीज़ों को मैं यहां बता रही हूं, तो miscellaneous में भी पुरानी और नई कुछ कुछ चीज़े हैं, जिनको आप पढ़ सकते हैं, और जो UP में आयों हैं, उनको जरूर 2023 का prelims देने वाले लोग, UP में आयोगे questions को जरूर देख लें, वो भी जो static आते थे, अब देखा गया है कि धीरे धीरे demography से questions कम हो रहे हैं, तो फिर मैं वही कहूंगी कि जो UP pieces में आ चुके हैं, जो UP pieces में आ चुके हैं, वो questions यहां से देख लेज़ेगा, और कहीं आने वाले questions मत देखीगा, लेकिन UP pieces में आने वाले questions ज़रूर देख लेज़ेगा, आप previous year question papers अगर solve नहीं किये होंगे, तो जब वहां करेंगे तो revise हो जाएगा, और अगर वो कर चुके होंगे, तो यहां करेंगे, तो दुबारा से revision हो जाएगा, तो इस तरीके से आप demography पढ़ सकते हैं, अब चलते हैं, हम नीचे chapter wise देखते हैं, देखें, पहला chapter है questions, जैसे कि मैंने कहा कि ज़्यादा तर जो economics के questions आते हैं, वो data based आते हैं, वो current affairs से ही related आते हैं, आपको especially कोई book पढ़ने की ज़रूरत इसके लिए नहीं है, मैं फिर से कहते हूँ, economic के लिए, आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए, especially कोई book पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, किसे को बहुत मैंने time में पढ़ ले, लेकिन कोई ज़्यादा book पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप साल भर काज़र current affairs पर follow कर रहे हैं, तो आपका काम हो जाता है, इस देखे question आया हुए, इंडिया aims to achieve the 5 trillion dollar economy by, फिर same question, question number two है, अब जैसे मैंने कहा कि static portion, तो देखे static वाला question यह question number third है, कि mixed economy means, तो इस तरीके से आपको खुद जानना पढ़ेगा, आप जब इसको पढ़ेंगे, तो आप काफी अच्छे से समझ पाएंगे, कि हमें कैसे और क्या करना है, फिर यह सारे static portion है, static portion है, आप इनको ऐसे scroll करते जाएगा, एक बार देख लीजेगा, ज़रूर देख लीजेगा, अब देखे, यह वाला जो chapter है, जनरली जो छोटे-छोटे questions आप, उनको देख लीजेगा, बहुत ज़्यादा complex question pieces में नहीं पूच़ा जाता है, GDP और ये से, बस हलका पुल का टिमाग में रखिएगा, कि इनके definitions क्या है, बस, उसके बाद ज़शे, यह ज़्यादर तरो, यह वाले इस सब questions से देखिए इसमें जो questions आए ना IAS, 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 BPSC, उत्राखंड, UP के questions आपको इस chapter में कम दिखेंगे, तो आप ये चीज़ों को ध्यान बेकर, अगर आपका पास time कम है ना तो इन चीज़ों को ध्यान रखेगा, उसी तरह ही पढ़ाई कीजिएगा, पहले questions पूछे जाते हैं, और दूसरी बात ये भी है, कि अगर आपने अभी तक पढ़ाई नहीं की है, तो सिर्फ एक question के लिए आप इतना tough study क्यों करेंगे, इस से ज़्यादा अच्छा होगा, कि आप current affairs दो focus करने, वहाँ ज़्यादा benefit होगा, तो ये chapter हो गया, मैं बोल रही थी committees के बारे में, कुछ committees हैं, जो इस English वाली जो घटना चक्रा है, जो कि मुझे हिंदी वाली का PDF मिला नहीं, तो मुझे इसको यूज़ करना पड़ा, जो हिंदी वाली जो घटना चक्रा है, उसमें industry वाले chapter में 15-20 committees को एक साथ करके, और उसके आगे वो committee किसलिए बनाई गई बता दिया है, मैं questions धिरे-दिरे बताती चलती हूँ, जैसे अब कुछ कुछ institute कहां बनाए गया है, तो यह static question है, जैसे Central Food Technology Research Institute, यह UP pieces में पहले में में पुछता था, अभी कभी-कभी यह premise भी पूस दिता है, तो आप इसको static वाले को फिर मैं बोल रही हूँ, आप पढ़ ल अब industry वाला chapter है, इसमें हम आपको दो-तीन questions बताते हैं, which was the first Indian private sector company to find place in global 500 list of fortune magazine, यह भी current, यह भी नीचे वाला जो question है, यह भी Fortune India का 500 companies, जितने current में 5-6 महिने में जो हुए रहते हैं, जादा तर इसमें यही पूस दिता, जो इंडेक्स भी 5-6 महिने के अंदर आते हैं, जो जो budget economic survey 5-6 महिने के अंदर आता है, जो भी government की schemes रहते हैं 5-6 महिने के अंदर की, जो बदलाव रहते हैं, वही जादा तर इसमें पूछा जाता है planning से जैसे देखे, first plan से लेकर के 12th plan तक इसमें दिया हुआ, target और actual, तो इससे आपको पता चलेगा, कौन से plan fail हुआ, कौन से plan successful हुआ, अब जैसे देखे, मैंने आपको कहा था, कि हर plan का कुछ ना कुछ एक line में goal था, जैसे first plan का community development, second का rapid industrialization, third का expansion of basic industries, fourth का achievement of self-reliance and growth with stability, fifth का था minimum needs program, इस तरीके से आपको सारे जितने भी 12 plans है, सब का एक एक line का, याद रखना होगा, वो किस model पर बनाए गया थे, जैसे पहला था, हैरोड डोमर model, दूसरा था, महाल नोबिस model, तीसरा था, चक्रवर्ती model, चौथा था, अशोक रुद्र model, तो इस तरीके से आपक planning वले chapter में मैंने जितनी चीज़े बताई थी, उतने ही चीज़े पढ़नी है, जादा नहीं पढ़ना है, उसके बाद आजाते हैं हम आयोजना, योजना आयोजना वले chapter, योजना आयोजना वले chapter आपको बहुत important है कि उसमें पुरानी से लेके नई योजना है, जो की अभी भी पूछी जाते हैं, जो important schemes हैं, तो आप उसको जरूर पढ़िएगा, development index, UNDP, यह सब employment and welfare schemes देखिए यह वाला chapter, यह chapter बेहर important है, इसको आप जरूर पढ़िएगा, new version से लाके पढ़िएगा, ताकि जो पुरानी नई सारी schemes हैं, उस पे जिस प्रकार questions पुछेगें, नया version ला पुछे गए हैं, वो सारे questions वाही कठा होते हैं, UPPCS के lower में क्या पुछा गया है, UPPCS के proper pieces में क्या पुछा गया है, UPPCS अगर और कोई exam कराया है, तो उसमें economics related current में क्या question पूछा गया है, वो महां दे देता है, करी बार ऐसा होता है कि जो आसपास के exams में question पूछे जाते है वही same question copy कर देता है, UPPCS में भी, तो ये भी फायदा होता है नया version पढ़ने का, पहले तो ये सब copy वाला ज्यादा होता था, अब थोड़ा कम हो गया है, येकिन फिर भी खतम नहीं हुआ है, तो इस तरीके से आपको ये घटना चकर इसी तरीके से पढ़नी है, मुझे यही स बहुत लोगों को ये confusion होगा कि ये नाम मुला एक question नहीं कहीं था, यहाँ पे है कि person or related with, ये 2003 में question आया था, MS Swaminathan, LKJ, Korean, Murarji Desai, ये तो बहुत famous name है, लेकिन कभी कभी क्या होता है, कि उस साल जो famous personality होती है, उनको इस तरह matching में दे देता है, तो आपको उस साल का याद नही कुछ साल का याद नहीं रखना, अभी जो famous personalities हैं, जो आपके समसामाई chronicle में या RQQ में दिये रहेंगे, आपको उनको याद रखना है, ये तो generally किसी ना किसी fields से related हैं, तो इनको याद रखना तो जडूरी है, लेकिन कई पर ऐसी personalities पूछ देती हैं, जो current affairs से related होती है, तो वो questions इस साल आया है वो उसी साल के लिए, उसके बाद उसका कोई relevance नहीं है, अब जैसे इसमें देखें कौन कौन सी policy कब कबाई, national agriculture policy 2000 में आई है, marine fishing policy 2004 में आई है, new foreign trade policy 2014 में आई है, 7th finance commission 1978 में आया है, ये आपको जानने से जैसे देखें, यहाँ पर ये चीज़ जो है, business women and company, अभी जो मैं बता रही थी, business women and company, जिया मोडी, अनुराधा देसाई, विल्लू, मोरवाला पतेल और मीना कौशिक, ये लोग जो है, ये जो है, ये किसी साल, जैसे 2005 IES में एक question पूछा है, तो आपको PCS वालों का ऐसा न कि ये रटने लग जाए फिर, रटना नहीं आपको, ये उस time की famous personalities रही होंगी, आज के लिए नहीं है ये, तो ऐसे आपको रटना नहीं है, जो अभी present में famous होंगे ना, आपको उनको रटना है बस, तो ये घटना चक्र को बताने का मेरा motive यही था, बागी banking banking में मैंने बता ही दिया, आपको किस तरह से पढ़ाई करनी है, डेमोगरफी में मैंने बता दिया कि जादा तर वो ही question पर focus करना है, जो आए हुए है, इसके साथ आर्थिकी को आपको जरूर पढ़ना है, आर्थिकी skip नहीं कर सकते, क्योंकि आर्थिकी से ही difficultly other questions आते हैं, तो कुल मिला जुला करके आपको static portion पढ़ लेना है, कुछ-कुछ chapters को बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, कुछ-कुछ chapters के कुछ static questions और कुछ जो UP मैं हुए questions उनको पढ़ना है, कुल मिला जुला के इसी तरह आपको ये आर्थिकी का पुर्वा विलोकन पढ़ फर्स्ट पे थी, या इंडिया किस नंबर पे था, तो इसका मतलब यह है, कि 2017 में ये question पूछा है, means, कि 2023 में भी same question पूछ सकता है, ये कहके कि 2022 में कौन सी country SDG goals में फर्स्ट पे थी, या इंडिया किस रैंक पे था, तो इस तरीके से आपको analyze करना है, और इस तरीके से आपक exam के लिए prepare हो पाएं, तो thank you, thank you very much for listening, and हम फिर और घटा चक्र के बारें भी नई वीडियोज बनाएंगे, कौन कोंसा chapter उसमें पढ़ना है, और फिर आपको, ताकि आपके लिए सुविधा जाना को, thank you very much.